नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ युवराज। आज देश भर में संपूर्ण क्रांति दिवस मनाया जा रहा है, जिसको देखते हुए नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की तरफ से और फिर कह ले तो महागठबंधन की तरफ से बापू सभागार में एक बड़े प्रोग्राम का आयोजन किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में नीतीश कुमार के जो कामकाज का रिपोर्ट कार्ड है वो bihar की जनता के सामने पेश किया जाएगा। आपको बता दें कि महागठबंधन की तरफ में जितनी भी पार्टियां हैं उसको न्योता दिया गया था कि आप लोग आइए और इस प्रोग्राम का हिस्सा बनिए, मगर राजद की तरफ से कांग्रेस को तो न्योता दिया गया था, मगर कांग्रेस ने अब इस प्रोग्राम और फिर महागठबंधन से दूरी बना ली है। देखने वाली बात यह आ रही है कि कांग्रेस की जो नज़दीकियां हैं वो सीएम नीतीश कुमार की JDU से लगातार बढ़ रही है। अब आगे क्या होगा राजनीति में ये तो वक्त ही बताएगा, मगर आज के प्रोग्राम में कांग्रेस नहीं जा रही है। सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं और कांग्रेस का कोई भी प्रतिनिधि इस प्रोग्राम में नहीं रहेगा। आखिर जिस तरीके से Tejashwi Yadav आज रिपोर्ट कार्ड जारी करने वाले हैं सीएम नीतीश कुमार के कामकाज का, डबल इंजन की सरकार का, चाहे वो शिक्षा से जुड़ा हो, बेरोजगारी से जुड़ा हो, स्वास्थ्य से जुड़ा हो, सबसे बड़ी खबर यही है कि महागठबंधन में एक अहम भूमिका निभाने वाली पार्टी कांग्रेस आज इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। Tejashwi Yadav को एक बड़ा झटका लग सकता है क्योंकि JDU से जो नज़दीकियां हैं वो लगातार कांग्रेस की बढ़ रही है। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट की आखिर क्यों महागठबंधन में राजद और कांग्रेस के बीच एक गहरी खाई बन गई है। उपचुनावों में महागठबंधन में उपेक्षित और राजद के रवैये से खिन्न कांग्रेस ने राज्य सरकार के खिलाफ Tejashwi Yadav के रिपोर्ट कार्ड से दूरी बना ली है। तेजस्वी संपूर्ण क्रांति दिवस के मौके पर 5 जून को नीतीश सरकार के वर्तमान कार्यकाल की रिपोर्ट जारी कर रहे हैं, जिसमें आंकड़ों के साथ राज्य सरकार की सच्चाई सामने लाने का दावा किया गया है। कांग्रेस ने दो कारणों से इसका विरोध किया है। एक तो जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति का आगाज कांग्रेस के विरोध में किया था और दूसरा कांग्रेस को महागठबंधन शब्द पर आपत्ति है। कांग्रेस प्रवक्ता प्रेमचंद्र मिश्रा ने बताया है कि महागठबंधन तो चुनाव के वक्त ही टूट गया था, अब राजद किस महागठबंधन की बात कर रहा है। राजद से कांग्रेस की तत्कालिक नाराजगी इसलिए भी है कि राजद की ओर से patna में लगाए गए पोस्टरों में सिर्फ तेजस्वी की तस्वीर है, अन्य पोस्टरों में लालू, राबड़ी और तेजस्वी के साथ वाम दलों के कुछ बड़े नेताओं की भी तस्वीरें लगी है। नीतीश सरकार के रिपोर्ट कार्ड से संबंधित किसी भी पोस्टर में कांग्रेस को भाव नहीं दिया गया है। हालांकि तेजस्वी रिपोर्ट कार्ड को संपूर्ण विपक्ष का आयोजन बता रहे हैं। पिछले एक वर्ष के दौरान महागठबंधन से दरकिनार कर दिए गए कांग्रेस को अपने लिए bihar में किसी मुफीद साथी की तलाश है। वाम दलों से अपेक्षा है, प्रयास भी जारी है। विधान परिषद की सात सीटों पर होने जा रहे चुनाव में राजद से चोट खाई भाकपा माले को कांग्रेस समझाने में लगी है। लालू प्रसाद से वफादारी की उम्मीद नहीं जता जा सकती। भाजपा और JDU के कुछ नेताओं के बीच तल्ख बयानबाजी के कारण कांग्रेस की उम्मीद की एक डोर नीतीश कुमार से बंधी है। कांग्रेस का एक खेमा अभी भी लालू प्रसाद से उम्मीद लगाए बैठा है। ये ऐसे लोग हैं जो राजद से गठबंधन के तहत चुनाव मैदान में जाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें लालू के वोट बैंक का सहारा मिल जाए। संगठन में बैठे लोग अन्य दलों के साथ जुड़कर अपनी संभावनाओं को बढ़ाना चाहते हैं।
तो एक तरफ जहां आज मेगा प्रोग्राम हो रहा है बापू सभागार में Tejashwi Yadav की अध्यक्षता में, इसमें लालू प्रसाद यादव भी मौजूद रहेंगे, मगर वही महागठबंधन में एक अहम भूमिका निभाते हुए जो दल है कांग्रेस, और वो आज इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। इस पे साफ इनकार कर दिया गया है कि महागठबंधन नाम का भी कोई गठबंधन अब बचा है, क्योंकि उपचुनाव के वक्त ही कांग्रेस और राजद के बीच की जो दूरियां हैं वो लगातार बढ़ रही थी। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या सच में JDU की ओर कांग्रेस का जो वोट बैंक है वो खिसक रहा है, क्योंकि लगातार कुछ समय से देखा जा रहा है कि JDU और कांग्रेस के बीच की जो नज़दीकियां है वो बढ़ रही हैं। आपको बता दें कई मंत्रियों ने भी ऐसी बात कही थी कि अगर कांग्रेस को हमारी ज़रूरत होगी तो दरवाजे खुले हैं, मगर सबसे बड़ी बात यह है कि आज महागठबंधन में शायद सच में टूट दिख जाए, क्योंकि कांग्रेस जो कि देश में एक सबसे बड़ी पार्टी विपक्ष के रूप में कही जाने वाली पार्टी है, क्या अब वो आरजेडी के साथ नहीं रहना चाहती? क्या सच में अब सिर्फ लालू और राबड़ी और साथ ही साथ तेजस्वी की पोस्टर्स में लगी तस्वीर को देखते हुए कांग्रेस का दिल टूट गया है? लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation.